यही वो ननौरा का जो है गाछी है। इसी गाछी में जो है उस दलित युवक को, जिसका उम्र जो है सो 22 वर्ष बताया जा रहा है, उस 22 वर्षीय युवक को जो है सो हत्या करके इसी गाछ पे, इसी गाछ पे जो है सो लटका दिया गया था। देख सकते हैं यहाँ पाँव का निशान आप देख लीजिए, जो मिट्टी आपको दिख रहा होगा, इसी पर चढ़ करके इस वाला डाली में जो है सो उसको लटका दिया गया था। इस प्रकार की बेरहमी से उसकी हत्या की गई है। रात में 10 बजे जो है उसको फोन करके घर से बुला लेते हैं और उसके बाद उसके साथ जो है दरिंदगी के साथ हत्या करके इसी गाछी पे लटका दिया जाता है। देख सकते हैं यही वो गाछी है और इसी गाछी में जो है सो रंजीत राम का जो है सो हत्या करके झुला दिया गया था। यहीं पे वो झूलता हुआ लाश मिला था। आपको बता दें कि रंजीत राम जो है सो कंपाउंडरी का काम कर रहा था और आपको बता दें कि रात में परिवार वालों को लगा कि वो कंपाउंडरी करने के लिए कहीं जा रहे हैं, ऐसा रंजीत राम अपने परिवार वालों को बता के गया था। रात में रंजीत राम घर वापस नहीं आते हैं, लेकिन देख सकते हैं इसी सुनसान जगह में रंजीत राम का जो है हत्या किया गया है। रात में जब रंजीत राम घर नहीं पहुंचते हैं, सुबह चार बजे परिवार वाले रंजीत राम को आवाज देते हैं तो रंजीत राम किसी भी तरीका का जो है जवाब नहीं देते हैं। तो परिवार वालों को अंदेशा होने लगते हैं। परिवार वाले जब फोन लगाते हैं तो फोन उनका जो है स्विच ऑफ जो है सो मिलता है, यानी उससे कोई संपर्क नहीं हो पाता है। फिर जब सुबह होती है, इस गाछी में रंजीत राम को हत्या करके लटकाया हुआ बॉडी देखते हैं। रात में परिवार वाले फोन लगाते हैं, उस समय भी उनका मोबाइल स्विच ऑफ जो है सो मिलता है। परिवार वालों को लगता है कि शायद डॉक्टरी करने गए हैं, उनका, उनका बैटरी खत्म हो गया होगा, इसलिए उनसे संपर्क नहीं होता है। देख सकते हैं ननौरा गांव के कुछ युवक हैं, उन लोगों से जानकारी लेते हैं, परिवार के भी कुछ सदस्य हैं, उनसे भी जानकारी ले लेते हैं। क्या नाम है आपका?
संजीत कुमार।
आप लोगों को कैसे पता चला कि यहाँ पे जो है सो लटकाया हुआ है?
जी सुबह सुबह उठे तो आदमी आदमी लोग बोला था कि वहाँ पे मेरा भाई को लटका दिया है मार करके।
इधर आइए।
तो जी।
आपको जानकारी हुआ सुबह सुबह, तो आप क्या किए?
तो हमने सुबह सुबह मतलब यहाँ पे आए देखने के लिए।
हम्म, बॉडी का स्थिति क्या था?
उसको एक गमछा वाइट गमछा में गले में फंसा करके पेड़ में लटका दिया गया था।
अच्छा, जमीन से उसका पैर की दूरी कितना था?
वही लगभग एक फीट।
एक फीट था।
हाँ।
अच्छा, इसमें लटकाने के बाद जो देखे थे उस समय, उसकी स्थिति किस प्रकार की थी कि लगता था कि उसको मार करके रख दिया गया है, स्वयं जो है सो यहाँ आकर के जो है सो गले में लगाया है?
जी। नहीं लग जी उसको मार करके गमछा में फंसा गर्दन में फंसा के लटका दिया गया था।
क्या कारण है जो
जी उसको देखिए मतलब वाइट गमछा से गर्दन में फंसा के अथी गमछ गम जी फांसी लगा हुआ था और सर में टोपी लगा था अगर जी टोपी लगा हुआ था।
फांसी लगा हुआ था? जी, टोपी लगा हुआ था। तो आप समझ सकते हैं रंजीत राम के सर पे जो है सो टोपी रखा ही हुआ था। तो आखिर घटना का स्वरूप जो है किस प्रकार का है ये आप समझ सकते हैं। कोई भी सुसाइड करेगा ना तो उसका बॉडी का क्या स्थिति रहेगा ये आप समझ सकते हैं। उसके सर पे जो है सो टोपी नहीं रह सकता है, ऐसा आप भी समझ सकते हैं और अमूमन ऐसा देखा जाता है। तो क्या लगता है आपको,
जी पूरी हत्या है।
कौन है, माने इसके, इसके पीछे किसका हाथ हो सकता है?
जी हमको जानकारी नहीं है, इसकी जाँच होनी चाहिए।
इसकी जांच होनी चाहिए। हाँ। हम्म, कैसे लग रहा है कि आपको हत्या है?
ये सब हमको तो इसकी जानकारी नहीं है, लेकिन हत्या करके मेरे भाई को मार डाला है।
हाँ। अच्छा, ये बताइए कि पिछला कोई भी कारण है?
जी कुछ कारण था।
अच्छा, तो क्या मांग करते हैं प्रशासन से?
प्रशासन से यही मांग करते हैं, जिस तरह मेरे भाई को मारा है उसी तरह आरोपी को फांसी की सज़ा होनी चाहिए।
जांच की मांग करते हैं।
जी पूरी तरह।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम अभिषेक कुमार है।
आप यहाँ आए थे, कितने देर के बाद लगभग आए?
आए थे। मतलब लाश नीचा उतार दिया था तो हम आए थे। लमसम में वही सात बजे के आसपास हमें जानकारी।
सात बजे। जब आप यहाँ आए ना तो आप क्या देखे बॉडी को?
बॉडी को देखे कि पुलिस प्रशासन यहाँ पे आई थी रानी कुमारी और वही ना यहाँ पे नीचा में उतारी थी।
नीचे उतारी थे। अच्छा
उसके बाद यहाँ से आधा एक घंटा रिपोर्ट लिखा, उसके बाद भेज दिया था वहाँ डी एम सी एच।
अच्छा, तो तो आप समझ सकते हैं दरभंगा जिला के क्योटी थाना अंतर्गत खिरमा पथरा गांव में जो है एक बहुत बड़ी घटना घटी है, जिसका हम सीधा ग्राउंड जीरो से दिखाए हैं कि किस प्रकार से रंजीत राम को हत्या करके इस गाछी में, इस पेड़ के टहनी में लटका दिया गया था। सुबह में प्रशासन को जानकारी होती है तो प्रशासन यहां पहुंचते हैं और उस लाश को नीचे उतार करके पोस्टमार्टम के लिए दरभंगा भेज देते हैं। घटना की बारीकी से जांच होनी चाहिए। परिवार वालों का आरोप है, जैसा परिवार के रंजीत राम के बहन का कहना है, रंजीत राम के मां का कहना है कि उनका जो है पूर्व से कोई केस चल रहा है और वो भी रेप केस में उसे जो है सो छह महीना के लिए जेल भी हुआ था। हालांकि अभी केस जो है सो चलिए रहा था। केस के लिए लगातार दबाव बनाया जाता था कि 10 लाख रुपया दीजिए, अन्यथा जो है सो आपके बेटा के साथ में, आपके भाई के साथ में अनहोनी होना तय है। ऐसा आरोप परिवार वालों का है। दूसरे वीडियो में आप देख लीजिएगा कि किस प्रकार से परिवार वाले इस घटना को लेकर के कह रहे हैं, चाहे उनकी मां कह रही हो, चाहे उनकी बहन जो कह रही है, उस बात को आप बारीकी से सुनिए। घटना का स्वरूप जो है सो किस प्रकार से गढ़ा जाता है। शेष जानकारी हम आपको अगले वीडियो में देने वाले हैं, जहां परिवार वालों ने किस प्रकार से इस घटना को लेकर के कहे हैं। आप लोग इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा और इस घटना को लेकर के आप लोगों की क्या राय है कमेंट करिएगा। आपको बता दें कि दरभंगा जिला के क्योटी थाना के खिरमा पंचायत अंतर्गत पथरा गांव में एक युवक जिसका नाम रंजीत राम है, जो दलित परिवार से है, जिसकी हत्या रात्रि में 10 बजे के बाद की जाती है और उसके बाद इस गाछी में लटका दी जाती है।